जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह के पहले सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए एक अगस्त से सात अगस्त तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग बनेंगे, किस तरह के प्रभाव आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, किस ग्रह का क्या आपके जीवन पर प्रभाव होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक ज़रूर कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो एक अगस्त से सात अगस्त तक की हम बात कर रहे हैं और इन सात दिनों में जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो मेष राशि से गोचर करते हुए कर्क राशि तक होगी, यानी चार भावों में चंद्रमा सक्रिय रहेंगे। मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, इन चार राशि, इन चार भावों में चंद्रमा की स्थिति होगी और इसी के अनुसार जो है आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी परिवर्तन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा बीच में कई योग भी ऐसे हो रहे हैं जो इस सप्ताह के लिए बेहद खास हैं। अब देखिए, सप्ताह की शुरुआत श्रावण मास से हो रही है और साथ में शुरुआत में ही दो, दो अगस्त के दिन ही सावन का दूसरा सोमवार है। तीन अगस्त के दिन दूसरी मंगला गौरी व्रत है, तो बहुत ही शुभ है। योग भी बड़े अच्छे बनेंगे, सर्वार्थ सिद्धि योग होगा, अमृत सिद्धि योग होगा, द्विपुष्कर योग होगा। इन योगों का प्रभाव भी आपकी दिनचर्या पर देखने को मिलेगा। अब सप्तम भाव से शुरू होगी चंद्रमा की स्थिति, सातवें, आठवें, नौवें और दसवें चार भावों पर रहेगी। तो इस सप्ताह की जब शुरुआत होगी तो आपके लिए जो स्थितियां होंगी वो बड़ी अच्छी होंगी। आप अलग से कार्य करने के लिए आपके पास काफ़ी समय होगा। अलग से कार्य करने के लिए आपका पास काफ़ी समय होगा। जो व्यापारी हैं उनके लिए बहुत अच्छी शुरुआत होगी क्योंकि सप्तम भाव में चंद्रमा की स्थिति है और आप अपने शौक को पूरा करना चाहेंगे। जो आपके शौक हैं किसी तरह के, तो उनको आप पूरा करने की तरफ प्रेरित रहेंगे जो काफ़ी समय से आप करना चाहते थे। जैसे कहीं यात्रा पर जाना, कहीं आपको जाना था और आप उसके लिए आप प्लानिंग कर सकते हैं। आपका सिंगिंग का था, डांसिंग का था, कुछ चित्रकारी का था, तो इन चीज़ों को करने से ना केवल आपको मज़ा आएगा बल्कि खुद को भी आप काफ़ी एनर्जेटिक, अलग सा फील कर पाएंगे। अब शनि ग्रह जो हैं उनकी, शनि ग्रह की आपकी राशि पर पूर्ण दृष्टि है और शनि की आपकी राशि पर पूर्ण दृष्टि के कारण नौकरी पेशा लोगों के लिए इस सप्ताह की शुरुआत से ही आय में वृद्धि के योग बनेंगे। शनि आपके लिए ज़बरदस्त योग बना रहे हैं। शुरुआत से ही आप देखेंगे आय में वृद्धि होते हुए अपने कामकाज में आपको बड़ा मान सम्मान प्राप्त होगा, आपका बड़ा मन लगेगा अपने कामकाज में। साथ में छोटे मोटे कुछ निवेशों में आप पैसे भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट आप लेकर चलेंगे।
तो आप के लिए अपेक्षा से ज़्यादा बहुत कुछ ये मिलने वाला है इस सप्ताह में। साथ में आपके जो भाई बहन हैं उनका बड़ा सपोर्ट रहेगा आपके साथ, हर कदम पर उनका सपोर्ट होगा, जिसके कारण आप किसी भी तरह की मुसीबत हो उससे बाहर निकलने में सफल होंगे। बिना संकोच किए उनके सामने अपनी परेशानियों को आप व्यक्त कर सकते हैं ताकि आपकी परेशानियां सॉल्व हो जाएं। उसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे। चंद्रमा राशि बदलेंगे तो स्थिति जो है वो आपके सप्तम, आपके अष्टम भाव में होगी। अष्टम भाव में जो बदलाव का भाव होता है वृषभ, यहाँ वृषभ वृषभ में चंद्रमा होंगे और यहाँ पहले से ही राहु मौजूद हैं, तो राहु और चंद्र की युति होगी अष्टम भाव में। तो यहाँ आपका जो ध्यान होगा वो एक तो कुछ बदलावों की तरफ होगा, कुछ बदलाव आप करना चाहेंगे अपने जीवन में, अपनी दिनचर्या में, इस तरह में कुछ गूढ़ विद्याओं की तरफ आपका ध्यान आकर्षित होगा, ज्योतिष की तरफ ध्यान आकर्षित होगा, पूजा पाठ की तरफ ध्यान आकर्षित होगा। इसके अलावा आप जो स्टूडेंट हैं उनके लिए जो शोध का शोध से जुड़े हुए हैं उनके लिए बहुत बेनिफिट देने वाला ये समय रहेगा, तो ये स्थिति भी अच्छी रहेगी। उसके बाद चंद्रमा राशि बदलकर आपके नवम भाव में आ जाएंगे। भाग्य भाव में चंद्रमा मिथुन राशि में बड़ी उत्तम स्थिति में रहेंगे। मिथुन राशि में अब भाग्य भाव में चंद्रमा की स्थिति एक बेहतर प्रदर्शन करने के लिए आपको प्रोत्साहित करेगी। अगर आपका खुद का कोई कारोबार है, आपका खुद का कोई बिजनेस है, तो वो आपको बहुत अधिक सफलता देने वाला साबित होगा। अपने लिए अधिक सफलता प्राप्त कर पाएंगे, जिससे समाज के साथ साथ घर परिवार में भी उचित मान सम्मान मिल सकेगा। और खुद को बेहतर बनाने के लिए, अपने बेहतर प्रदर्शन के लिए आप खुद को ही प्रोत्साहित कर पाएंगे, ऐसी स्थितियां रहेंगी। इसके अलावा गुरु बृहस्पति की भी आपकी राशि पर पूर्ण दृष्टि होगी। शनि की दृष्टि तो है ही, लेकिन गुरु बृहस्पति की भी आपकी राशि पर पूर्ण दृष्टि होगी, जिससे आपको इस बात को समझना होगा कि हर समय हमें सफलता ही मिले ऐसा मुमकिन नहीं है। यानी आपने अगर कोई काम किया और आप चाहते थे कि उसका जो बेनिफिट है, उसका जो लाभ है वो आपको बहुत अधिक मिलना है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हमें हर समय सफलता मिले। तो अगर ऐसी स्थिति होती है कि आपको सफलता नहीं मिल पाई है तो अपने आत्मविश्वास को कम ना करें। आज ना कल रिजल्ट आपको उसका अच्छा ही मिलेगा। लेकिन असफलताओं से घबराना नहीं है। कुछ चीज़ें अगर आपके मन मुताबिक नहीं होती हैं तो उनसे आपको घबराना नहीं है, बल्कि अपने काम को और बेटर करने की और अच्छे तरीके से करने की कोशिश करनी है।
जिससे आपके मन में किसी भी तरह का कोई संदेह ना रहे और अच्छा करने की कोशिश करें। जब आप परेशानियों से निकल कर आते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं और चीज़ को बहुत ही बेहतर से बेहतर करना शुरू कर देते हैं और यही चीज़ आपको इस दौरान करनी है। उसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे सप्ताह के अंत में और चंद्रमा की स्थिति होगी आपके दसम भाव में, कर्म के भाव में। ये चंद्र की अपनी राशि है, कर्क राशि। कर्म भाव में चंद्रमा की स्थिति कर्म को सबसे अधिक प्रभावित करेगी। कर्म प्रधान आपको यहाँ रहना होगा। जब आप अपने काम पर ज़्यादा ध्यान देते हैं तो बाकी स्थितियाँ खुद ब खुद आपके फेवर में होती चली जाती हैं। कर्म पर सिर्फ ध्यान देना है कि क्या काम आपको किस समय पर किस तरीके से निपटाना है। नौकरी करते हैं तो वहाँ अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करें। बिजनेस करते हैं तो अपने जो आपके वर्कर्स हैं उनको आप अच्छे से मैनेज करें, उनको आप कुछ अच्छी चीज़ें ऑफ़र कर सकते हैं ताकि उनका मन काम में लगे। बीच-बीच में आप उनको कुछ छोटी-मोटी पार्टी दे सकते हैं ताकि वो काफ़ी एनर्जेटिक रहें। तो अपना थोड़ा सा अपने भी अंदर बदलाव लेकर आइए। जब आप अपने अंदर भी बदलाव लेकर आएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल अगर हम इस समय को देखें तो काफ़ी अच्छी अनुकूल स्थितियां रहेंगी। प्रेम जीवन के मामले में समय जो है ठीक ठाक रहेगा। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा। बस जो मध्य समय होगा उसमें थोड़ी सी सावधानियां रखनी है। बाकी ओवरऑल जो सप्ताह है वो काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। अब इस सप्ताह में जैसे कि शिव भगवान शिव का दूसरा सोमवार भी आएगा और मंगला गौरी व्रत भी आएगा, तो शिव की आराधना करनी तो बनती है। भगवान शिव का सच्चे मन से जलाभिषेक करें और शिव चालीसा का पाठ करें, भगवान शिव को प्रसन्न करें। और अगर कोई आपको अनाथ आश्रम मिल जाता है तो वहाँ आप कुछ दान ज़रूर दें। इस समय में सावन का महीना जैसे पवित्र महीना है, इस दौरान अगर आप आश्रम में दान करते हैं, अनाथ आश्रम में दान करते हैं तो वो बहुत ही उत्तम आपके लिए रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।